पर बात होगी इरान पर करारे पलटवार की इसराइल की तैयारी है और इरान ने जो हमला किया है वो अपतक का सबसे बड़ा हमला इसराइल पर माना जा रहा है मिसाइलों से हमला किया गया था अब नेतन्याहू कैसे इसका जवाब देते हैं इस पर सबकी निगाहे टिकी हुई हैं इसका कोई तोड है नहीं बहुत नुक्सान होता नहीं इसराइल पर तकरीबन दो सो मिसाइले दागी गई है और अब दो तस्वीरे देख लीजे पहली तस्वीर इरान के हमले से पहले की है और दूसरी तस्वीर हमले के बाद की है हमले के पहले का एर स्पेस कैसा है हमले के बाद का एर स्पेस कैसा है इस तस्वीर के जरीए उसे आप समझ सकते है इरान का इसराइल पर बड़ा हमला तेल अवी पर इरान का ताबर तोड़ हमला इरान ने तेल अवी पर आसमान से बरसाइम बारूद एरान ने इसराइल पर करीबन 200 मिसाइलों से हमला किया आस्मान से एक के बाद एक एरान की मिसाइले इसराइल की धर्ती पर बारूद बरसाती रही और रात के अंधेरे में वहाँ तेज धमाके होते रहे एरान ने चुन-चुन कर इसराइल के महतपूर्ट हिकानों को निशाना बनाया तेल अवी पर ताबर तोड हमले किये और दुनिया की सबसे खतरनाख खूफय एजंसी माने जाने वाली मुसाइट के हेड़कॉर्टर को ध्वस्त करने का दावा किया एरान का ये भी दावाए कि उसने इसराइल के परमारू रियाक्टर को निशाना बनाने की कोशिश की एरान ने इसराइल पर इतनी मिसाईले बरसाई जिसके बारे में कभी किसी ने सोचा नहीं होगा अज्राइल परक्मले के बाद प्रदान मन्तरी नेतन याहू कि प्रतिक्रिया समन्याई अनों एरान को सकत शेताव निदी नेतन याहू ने अपने इरादे जाहिर कर दिये यानि साफ है कि हमले का बदला लेने के लिए इसराइल भी इरान पर बड़ा हमला करेगा इसराइल की सेना ने भी साफ कर दिया कि हमला कहा होगा इसका फैसला इसराइल करेगा एक दिन पहले इसराइल की प्रधान मंत्री बेनियामी नेतन्याहु ने इरान की जंता को संबोधित किया था इस दौरान उन्होंने इरान की साशन के आलोचना की थी उन्होंने एरान को चेतावनी देते हुए कहा था कि इस्राइल अपने देश और अपने लोगों की रक्षा के लिए कहीं भी जा सकता है और नेतन याहू के संबोधन के 24 घंटे पूरा होते ही एरान ने इस्राइल पर मिसाइलों की बरसात कर दी जिसके बाद पूरे इस्राइल में हावाई हमले के सायरन बचने लगे जिसके बाद इस्राइली सेना ने तुरंट सभी लोगों को बम शेल्टर में भेचने का दावा किया खालाक इस हमले में इस्राइल को जादा नुक्सान होने की खबर नहीं है इसलिए कहा ये भी जौरे के इरान ने ये हमला सर्फ अपने एहम को संतुष्ट करने के लिए किया था और इधर जराइल के पलटवार के लिए इरान भी तैयार है इरान ने अपने हवाई अलाके को बंद कर दिया है कल सुपर पाच बजे तक इरान का जो एर स्पेस है हवाई क्षेत्र वो बंद है इरानी संसत के स्पिकर ने इसराइल को चेताब नहीं दिये कि अगर पलटवार किया तो कारवाई बिलकुल अलग होगी इसराइल के हमले के लिए इरान पूरी तरह तैयार है ये कौन कहा रहा है ये बागहिर कहा रहा है और इसराइल युद्ध के बीच बड़ा अपडेट आपको दिली से देदें दिली में इसराइल एमबेसी दूतावास की सुरक्षा बढ़ाई गई सुत्रों के हवाले से खबर एमबेसी के बाहर अतरित सुरक्षा बल तैनाद किया गया है इसराइल एमबेसी के बाहर पेट्रोलिन भी बढ़ा दी गई है ये अपडेट हम आपको दे रहें दिली का और इस बीज बढ़ा अपडेट ये भी है कि जैसे इसराइल की तरफ से हिजबुला के टॉप कमांडरों के लिस जारी की गई थी वैसे ही इरान की तरफ से भी एक पोस्टर जारी किया गया है इसमें इसराइल के पीम बेन्यामिन नेतन्याहू को टॉप लिस पर रखा गया है और उन्हें जिन्दा या मुर्दा पकड़ने का मैसेज लिखा गया है इसराइल के खिलाफ एरान की पोस्टर में साइब इरान के पोस्टर में नेतन्याहू को बताया गया बारूदी जंग के बीच इरान का पोस्टर वार वार जोन में इस वक्त भयानत अग्ड़मची है मैसाइल हमलों के बीच लगातार बस्ते सायरन किसी बड़ी अन्होनी की तरफ इशारा कर रहे है लोग जल से जल सुरप्षे ठेकानों तक पहुंचना चाहते हैं लेकिन इसे बीच एक पोस्टर ने इरान की मन्शाओं को दुनिया के सामने ला दिया है दावा क्या जा रहा है कि ये पोस्टर इरान की तरफ से ही जारी किया गया है इस पोस्टर में इसराईल के पधान मंत्री बेन्यामिन नेतनियाहू को Most Wanted करार दिया गया है और पोस्टर के जरिये उन्हें जिन्दा या मुरदा पकड़ने की बाते लिखी गई है यारी इरान सीधे सीधे बेनियामिन नेतनियाहू को टार्गेट करना चाहता है। यही वज़े है कि अमेरिका के पूर राश्ट्रपती डानल ट्रम्प ने तीसरे विश्वयुद के कयासों का भी जिक्र कर दिया है। इरान के इस पोस्टर वार की कहानी इसलिए भी एहम हो जाती है। क्योंकि हजब लाके चीफ हसन नस्राला की मौत के बाद इसराइल डिफेंस फोर्स की तरफ से भी एक पोस्टर जारी किया गया था। इस पोस्टर में उन लोग का नाम शामित था जिने इसराइल ने मौत की नीद सुला दिया था। यानी मौलिस्ट जो इसराइल के लिए वांचित आतंकी थी। इस लिस्ट में हसन नस्राला का नाम टॉप पर था। यही वजह है।